जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए, थोड़ा सा गला खराब है कि भाई क्या हम अपने कुल देवी देवताओं को भी अपना इष्ट धारण कर सकते हैं? किसी का सवाल था तो सोचा इस पे भी वीडियो बन जाए ताकि आपको भी इस विषय में पता चल जाए। हमारे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पे अगर पहली बार है चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं आज की। जय श्री
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। आपकी कृपा से हमारी यात्रा मंगलमय रही। हम मेहंदीपुर बालाजी से आ गए हैं। बहुत सारे लोग इस प्रकार की फ़ोन कर रहे हैं कि गुरु जी क्या आप अभी भी मेहंदीपुर बालाजी में हो? ये जो गला खराब हुआ है, ये जो वहीं वहीं से जो बाबा की कृपा से जो प्राप्त हुआ है, उन्हीं की कृपा है, तभी तो ये गले खराब होते हैं, नहीं तो ऐसे गले खराब नहीं होते हैं। तो क्या है कि क्या आप अपने कुल देवी देवता को अपना इष्ट धारण कर सकते हो? देखिए, सबसे बड़ी बात ये होती है कि आपके कुल देवी देवता को अगर आप अपना इष्ट देव धारण कर कर रहे हो तो उसमें संदेह तो होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि इष्ट देव उसी को धारण किया जाता है जिससे आपकी इष्ट मित्रता होती है। आपके मान लो जिसके प्रति आपके अंदर भाव प्रकट होते हैं, जो बार बार आपको मान लो जिसके प्रति आपका समर्पण उत्पन्न होता है, अंदर से इमोशंस उत्पन्न होते हैं, आपकी भावनाएं जागृत होती हैं। मान लीजिए अगर आपके कुल के अंदर हनुमान जी की पूजा होती है और हनुमान जी की पूजा होती है और आप, आप रियल लाइफ में भी अपना हनुमान जी की पूजा कर रहे हो और फिर इसमें कंफ्यूज हो कि मैं इष्ट देव किसको धारण करूं, अपना इष्ट मित्र उसी को धारण करो जो आपके हृदय में धड़कते हैं, चाहे शिव के रूप में धड़कते हैं या राम जी के रूप में धड़कते हैं, जिससे आपको अंतर से प्रेम है, जिससे आप मान लो सब कुछ उनके उनको ही मानते हो, वही आपके इष्ट हैं, उन्हीं को ही आप अपना इष्ट देव धारण कीजिए। एक भक्त है, उनका नाम क्या है, शगुन, उन्होंने इस टॉपिक पर वीडियो बनवाने के लिए रिक्वेस्ट करी थी। तो आज मैं आपको बता रहा हूं कि आपके अगर इष्ट देव आप जिसको भी मान रहे हो और वो अगर आपके कुल देवी देवता हैं, तो कुल देवी देवता अगर आपके हैं तो आप उनको भी अपना इष्ट बना सकते हो अगर आपका हृदय उनके प्रति धड़कता है। क्या कुल देवी देवता, मान लो किसी की कुल देवी देवता माँ दुर्गा की पूजा होती है या माँ काली की पूजा होती है, तो आप उनको अपना इष्ट देव बना रहे हो। तो सबसे बड़ी बात, इष्ट देव का मतलब होता है कि आपका इष्ट मित्र, एक विशेष मित्र जो आपका हर दुख सुख में आपका साथ दे, जिस भी परिस्थिति में आप हो उसी परिस्थिति में आपके साथ चले और हर परिस्थिति के अंदर आपके आपके सबसे पहले आपके आगे आकर वो व्यक्ति, वो इष्ट आपका हर कार्य में रक्षा करे, आपकी मित्रता को निभाए।
रक्षा।
इष्ट देव, इष्ट मित्र होता है, तो उसी प्रकार से अपने इष्ट देव को आप धारण कर सकते हो, कुल देवी देवता के को भी आप धारण कर सकते हो। अब मन में संदेह रहता है, कई बार इस प्रकार का रहता है कि हम अब मान लो हनुमान जी की पूजा करते हैं हमारे खानदान के अंदर, और लेकिन हम जो अंदर से भावना उत्पन्न हो रही है वो शंकर जी के प्रति हो रही है या राम जी के प्रति हो रही है, तो इसमें कंफ्यूजन कोई भी नहीं है। आपको जिससे प्रेम उत्पन्न होता है, अंदर से भावना, इमोशंस उत्पन्न होते हैं जिस भी देवी देवता के प्रति, आपको उस देवी देवता के पर, उस देवी देवता को धारण कर कर उसकी पूजा याचना आराधना स्टार्ट कर देनी चाहिए। तो लेकिन ये भी बात होती है, कई लोग कंफ्यूज होते हैं कि किसको अपना इष्ट देव बनाएं। इष्ट देव बनाने में कंफ्यूजन कोई भी नहीं होनी चाहिए। कंफ्यूजन में ये है कि जो आपके इमोशन जिसके प्रति जागृत हो। अब ये भी कंफ्यूजन एक खड़ी हो जाएगी कि माँ दुर्गा के प्रति या हनुमान जी के प्रति, तो अब मैं हनुमान जी को धारण करूं या माँ दुर्गा को धारण करूं। तो सबसे पहली बात ये होती है कि आप इष्ट देव जो है आपके, जिसके आपके अंदर से भावना जगे, मतलब अंतर मन जिसके प्रति रोना निकल आए, जिसके प्रति आपकी व्याकुलता बढ़ जाए, उनको अपना इष्ट बनाना चाहिए। अब मान लो, अब प्रहलाद, आपको पता है कि हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को मारने का बहुत बार प्रयास किया, तो उस समय क्या हुआ, उन्होंने किसी और को याद नहीं किया, श्री हरि को ही याद किया। तो हरि ने ही आकर उनकी हर पग पग पर रक्षा करी, नरसिंह अवतार लेकर उनकी रक्षा करी है। और आज भक्त के रूप में, भक्त शिरोमणि के रूप में प्रहलाद का नाम लिया जाता है। तो इसी प्रकार से आपकी भक्ति जिसके प्रति समर्पण है, अपनी व्याकुलता अंदर उभरती है, अंदर से बेचैनियां उत्पन्न होती है, ऐसे को ही अपना इष्ट देव बनाना चाहिए। इसमें कंफ्यूजन कोई भी नहीं है। अगर आपके राम जी के प्रति रहते तो राम जी को इष्ट देव धारण कीजिए, हनुमान जी के होते हैं तो हनुमान जी को कीजिए, माँ दुर्गा के प्रति होते तो माँ दुर्गा को अपना इष्ट देव धारण कर सकते हो। इसमें कोई भी आपको संदेह करने की जरूरत है ही नहीं। संदेह को दूर कर दीजिए आप अपने मन से। ये आपको मैंने बता दिया कि जिसके प्रति आत्मा धड़कती हो उसी को अपना इष्ट देव धारण कर कर पूजा याचना स्टार्ट कर दीजिए, उनके मंत्रों का गुणगान कीजिए, उनके पाठ कीजिए और आपको सिर की सिर आपके इष्ट की कृपा भी प्राप्त होगी। और हर पग पग पर वो आपकी रक्षा भी करेंगे। जब भी आपकी मुसीबत पड़ेगी वो किसी ना किसी रूप में, क्योंकि कलयुग में जो जब जब अधर्म बढ़ता है तब तब प्रभु किसी ना किसी रूप में अवतरित होते हैं और मनुष्य रूप में भी आकर आपकी रक्षा कर सकते हैं या किसी के रूप में भी आ जाए।
ये इस बात में क्या पता आपके गुरु के रूप में आ जाए, आपके आ, किसी भी माता पिता के रूप में आए या किसी भी प्रकार से आपकी सहारा बने, वो आपकी रक्षा करेंगे, कैसे ना कैसे करेंगे। तो ये आपको इसमें संदेह कर रही करो ही मत बिल्कुल भी। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी।